साल 2023 के आखरी सूर्य ग्रहन के बाद अब आज यानी 28 अक्तूबर को इस साल का आखरी चंद्र ग्रहन लगने जा रहा है। साल का आखरी सूर्य ग्रहन शारदिय नवरात्री के ठीक एक दिन पहले यानी 14 अक्तूबर को लगा था। आखरी सूर्य ग्रहन के ठीक 14 दिन बाद आज शरत पूर्णिमा पर चंद्र ग्रहन लगने जा रहा है। शरत पूर्णिमा का हिंदू धर्म में बहुत ज्यादा महत्व है। शरत पूर्णिमा की रात चंद्रमा से निकलने वाली किरणे अमृत के समान मानी जाती है। यही व परसेगा जानेंगे पूरी खबर, लेकिन इससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि पूरी जानकारी के लिए वीडियो अंत तक जरूर देखें, और यदि आप चैनल पर नए आए हो, तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें दोस्तो बात करते हैं कि क्यों लगता है चंद्र ग्रहन सूर्य के चारों तरफ प्रित्वी घूमती है और चंद्रमा प्रित्वी का चकर लगाता है। अध्य, रात्री, 1.44 बजे, ग्रहन का मोक्ष, रात्री, 2.24 बजे, ग्रहन का सूतक, दोपहर, 4.05 बजे, शास्त्रों में ग्रहन के दौरान सोने से भी मना ही है। ऐसा करना अशुभ माना गया है। साथ ही इस दौरान पेड़ पौधों को भी स्पर्श नहीं किया जाता है। इसके अलावा ग्रहन के दौरान न तो पूजा करनी चाहिए और नहीं मंदिर का पट खुला रखना चाहिए। चंद्र ग्रहन के दौरान गर्भवती महिलाओं को घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए। मान्यता है कि इससे गर्भ में पर रहे, शिशु पर नकारात्मक प्र दौरान गर्भ नहीं माना जाता है। को खुली आँखों से देखना उचित नहीं होता है, क्योंकि ये आपकी आँखों को नुकसान पहुता सकता है। हालांकि चंद्र ग्रहन को देखा जा सकता है। आप चाहें तो दूसरे दिन खीर बना कर भगवान को भोग लगा सकते हैं। या फिर आज सूतक काल शुरू ह होने से पहले खीर बना कर उसमें तुलसी की पतियां डाल कर रखते हैं। चंद्र ग्रहन खत्म होने के बाद आप इस खीर को चंद्रमा की रौशनी में रख कर कुछ देर बाद इसका सेवन कर सकते हैं। ग्रहन के साथ ही इसके सूतक काल को भी शुभ नहीं माना जाता है। इस दौरान पूजा पाठ निशेध माना जाता है। ऐसे में 28 अक्तूबर को दोपहर के बाद से ही मंदिरों के कपाठ बंध हो जाएंगे। इस वजह से शरद पूर्णिमा पर बनने वाली खीर भी इस बार मध्य रात्री में नहीं बनेगी। कहां कहां देखा जा सकेगा स आखरी चंदरग्रहन? शाल के अंतिम चंदरग्रहन को भारत के अलावा ऑस्ट्रेलिया, यूरोप, उत्तरी अमेरिका, दक्षनी अमेरिका, एशिया, हिंद महासागर, अटलांटिक, दक्षनी प्रशान्त महासागर, आर्कटिक और अंटार्कटिका में देखा जा क्या भारत में भी दिखाई देगा साल का आखिरी चंद्रग्रहन? इस बार साल का आखिरी चंद्रग्रहन भारत में भी दिखाई देगा. इसके पहले साल 2030 का पहला चंद्रग्रहन पांच मई को वैशाक पूर्णिमा वाले दिन लगा था. ये चंद्रग्रहन दुनिया भर के कई हिस्सों में देखा गया लेकिन भारत में यह ग्रहन दिखाई नहीं दिया था भारत में कितने बजे लगेगा चंद्र ग्रहन पंचांग के अनुसार चंद्र ग्रहन 28 से 29 सक्टूबर को रात्री 01 बज कर 06 मिनट से शुरू होगा और देर रात्री 02 बज कर 22 मिनट पर समाप्थ होगा कुल मिलाकर एक घंटे और सोलह मिनट का चंद्र ग्रहन लगेगा वहीं उपचाया से पहला चंद्र सपर्ष रात 11 बजिस्तान पर है इसका सूतक शाम टेरो चार छे मिनट से शुरू हो जाएगा दोस्तों और अधिक जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें